Hello friends and welcome to Fillerform. My name is Neetu Chaudhary, your ugcnet paperfirst faculty. आप सभी को पता है यूनिट 9 के अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो हम लोग सॉल्यूशंस करते हैं। पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट, उसके अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो हम लोग सॉल्यूशंस करते हैं। और क्लास नंबर कौन सा है भाई आज? आज क्लास नंबर है 26 वाला, ठीक है, 26 वाला क्लास है, उसमें हम लोग MCQ PYQ के अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो हम लोग सॉल्यूशंस करते हैं। चलो भाई, यस, 26 वाला क्लास। सबसे पहले व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो और इंस्टा आईडी को फॉलो करो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या मिलेगी, लिंक मिलेंगी, इंफॉर्मेशंस मिलेंगी एंड यहाँ पे आपको अपडेट मिलेंगी, ठीक है। कहीं पे भी कोई वैकेंसीज पड़ी है, जो भी न्यूली अपलोड है, जॉब, जॉब के अकॉर्डिंग है, वो सब आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। और लिंक मिलेंगी, इंफॉर्मेशंस मिलेंगी, ऑल द ऑल जो भी है वो सब आपको, आपको मिल जाएगा, ठीक है। Yes, MP SET, Rajasthan sets and all SET examinations 2023, NET December 2022, June 2023, उसके अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चन, जो भी, अ, एग्जाम्स होने वाले हैं ना, उसके अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं ये वीडियो में से, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल करने वाले हैं। तो चलो भाई देखते हैं हम लोग क्या होता है, ठीक है। यस, तो क्लासेस का टाइमिंग की थोड़ी बात कर ले हम लोग, तो 9 बजे होती है भाई हमारी MCQ PYQ की क्लास, 10 बजे होती है थियरी की क्लास, 11 बजे होती है मैथ डीआई की क्लास एंड 9 बजे होती है आपकी आईसीटी की क्लास। ओके, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लासेस होती हैं। ugcnet2023 ऑनलाइन क्विज की बात करें तो 12 बजे होते हैं ऑनलाइन क्विज, 12 पीएम को। जैसे ही क्लास खत्म हो जाती है ना, क्लासेस खत्म हो जाती है, उसके राइट राइट बाद यानी उसके तुरंत बाद हम लोग क्विज आपको देते हैं, ठीक है, क्विज देते हैं। तो क्विज आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी, आपके प्रिपरेशंस को और ज़्यादा बढ़िया बनाएँगे, ठीक है। Yes, chapter seventh environmental protections law of India, कौन कौन से प्रोटेक्शंस, अ, बनाए हुए हैं एनवायरमेंटल के अकॉर्डिंग, लॉ के कौन से बनाए हुए हैं इंडिया के, कौन कौन से लॉ है जो एनवायरमेंटल के अकॉर्डिंग है, तो इसके अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो हम लोग सॉल्यूशंस करते हैं। एंड आज जो है यूनिट 9 का लास्ट डे है, आज सेवनटीन्थ, अ, जनवरी है, ठीक है।
आज चैप्टर का लास्ट डे है और कल हम लोग पूरा का पूरा टॉपिक रिवाइज करके हम लोग 25 question सॉल्यूशंस करेंगे ए टू जेड यूनिट 9 के, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चंस बनते हो तो उसकी प्रिपरेशंस आप सभी, अ, वीडियो में से करके आइएगा, ठीक है। यस, तो चलो भाई सब लोग रेडी हो तो yes in the comment box. Yes yes, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, उसको अच्छे से रीड आउट करके answer दो। भारत सरकार के जलवायु कार्य योजना के तहत निम्नलिखित में से कौन 8 मिशनों में शामिल नहीं है? जो 8 बनाए हुए ना मिशंस उसमें शामिल नहीं है, वो कौन सा है भाई? सौर ऊर्जा, ऊर्जा और रूपांतर के लिए अपशिष्ट, वनीकरण एंड परमाणु ऊर्जा।
Yes, correct answer is D part, परमाणु ऊर्जा, न्यूक्लियर एनर्जी जो है वो, वो नहीं है शामिल, ठीक है। आठ जो मिशन है उसमें से ये शामिल नहीं है। तो जिन्होंने डी answer दिया हुआ है वो करेंगे अपने आप को प्लस टू। यस, गंगा कार्य योजना वर्ष के दौरान शुरू की गई थी, कौन से वर्ष के दौरान शुरू की गई थी भाई? Yes, correct answer is, is A part. 1986 में ये योजना जो है ना, गंगा कार्य योजना, वो शुरू हो गई थी 1986 में। ये ध्यान से याद रखिए ओ, ठीक है, ये बहुत बार पूछा जाता है तो ध्यान से याद रखिए। और पुराना question से तो पूछा ही जाएगा क्योंकि ये कब से शुरू हुआ था वो तो पूछा ही जाएगा, ठीक है, वो न्यू ही रहेगा, भले ही ओल्ड है बट न्यू ही रहेगा ये क्वेश्चंस। यस, थर्ड नंबर का question देखो, न, अ, नागोया प्रोटोकॉल संबंधित है। नागोया प्रोटोकॉल किससे संबंधित है?
नागोया प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो जलवायु परिवर्तन से, ओजोन रिक्तीकरण से और खतरनाक अपशिष्ट और जैव विविधता से। किससे संबंधित है भाई? यस, बायोडाइवर्सिटी से, बायोडाइवर्सिटी से, ठीक है, तो जैव विविधता से। तो जिन्होंने डी answer दिया हुआ है वो करेंगे अपने आप को plus two. Yes, fourth number का question देखो कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्सर्जन का स्रोत है जो प्रदूषक के रूप में सतह ओजोन के अंतिम गठन के लिए अग्रणी है? परिवहन क्षेत्र, प्रशीलन, प्रशीतल और एयर कंडीशनिंग और आर्द्रभूमि और उर्वरक। क्या होगा सही answer? निम्नलिखित में से कौन सा उत्सर्जन का स्रोत है जो प्रदूषक के रूप में सतह ओजोन के अंतिम गठन के लिए अग्रणी है? परिवहन क्षेत्र, प्रशीतल और एयर कंडीशनिंग, आर्द्रभूमि और उर्वरक। तो उसका सही answer होगा ए पार्ट, यानी परिवहन क्षेत्र। तो जिन्होंने ए answer दिया हुआ है वो करेंगे अपने आप को प्लस टू, ठीक है। यस, फाइव नंबर का question देखो, क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? ओजोन की कमी से, खतरनाक अपशिष्ट से, जलवायु परिवर्तन से और परमाणु ऊर्जा से। किससे है भाई?
Yes, correct answer is C part, जलवायु परिवर्तन से यानी क्लाइमेट चेंज से, ठीक है। तो जिन्होंने क्योटो प्रोटोकॉल को जलवायु यानी, अ, क्लाइमेट चेंज बताया हुआ है वो अपने आप को करेंगे प्लस टू, सी वाले करेंगे अपने आप को प्लस टू, बिल्कुल। सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखो, एम डब्ल्यू का मतलब होता है मेगावोल्ट, ठीक है। वर्ष 2022 तक भारत सरकार की जलवायु परिवर्तन कार्य योजना को स्थापित करने का लक्ष्य कितना है? 20,000 मेगावाट पवन ऊर्जा, 25,000 मेगावाट पवन ऊर्जा, 20,000 मेगावाट, अ, और मेगावाट सौर ऊर्जा और 10,000 मेगावाट उर-, सौर ऊर्जा। कितना है भाई? यस, इसका करेक्ट answer होगा सी पार्ट यानी 20,000 मेगावाट सोलर वाटर, सौर ऊर्जा, ठीक है। तो जिन्होंने सी answer दिया हुआ है ना वो करेंगे अपने आप को प्लस टू। यस, सेवन नंबर का question देखो, जलवायु परिवर्तन के विनाशकारी परिणामों से बचने के लिए दुनिया के देशों के बीच पूर्व औद्योगिक समय की तुलना में पृथ्वी की औसत सतह के तापमान में वृद्धि को सीमित करने के लिए आम सहमति है। कितनी है? 1.5 डिग्री सेल्सियस से 2 डिग्री सेल्सियस, 2.0 डिग्री सेल्सियस से 3.5 डिग्री सेल्सियस, 0.5 डिग्री सेल्सियस से 1.0 डिग्री सेल्सियस एंड 0.25 डिग्री सेल्सियस से 0.5 डिग्री सेल्सियस। कितनी है भाई? Yes, correct answer is A part, 1.5 degree Celsius से 2 डिग्री सेल्सियस, यानी ए इज बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट answer है। A is the right answer. A वाले प्लस टू करेंगे। 8 नंबर का क्वेश्चन देखो।
किस देश में हाल ही में क्लोरो, अ, हाइड्रोक्लोरोकार्बन यानी एच एफ सी एस को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे? कौन से देश, अ, कौन से देश में भाई? रवांडा, मोरक्को, दक्षिण अफ्रीका एंड अल्जीरिया। तो कहाँ पे? तो रवांडा में, ठीक है। तो जिन्होंने आर answer दिया हुआ, ए answer दिया हुआ है, यानी ए फॉर रवांडा दिया हुआ है, वो करेंगे अपने आप को प्लस टू। ओके, नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन देखो। अंतर्राष्ट्रीय पेयजल आपूर्ति और स्वच्छता दशक I D W H D देखा गया है। International drinking water supply and sanitization decade I D W double S D was observed observed 1981 to 1990, 1991 to 2000, 1997, 1971 to 1980 and 1965 to 1975. पेयजल यानी ड्रिंकिंग वाटर की बात की हुई है। Yes, A is correct answer. 1981 to 1990, ठीक है। तो जिन्होंने 1981 से 1990 दिया हुआ है, यानी ए दिया हुआ है, वो ही करेंगे अपने आप को प्लस टू, ठीक है। टेन नंबर का क्वेश्चन देखो, रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन के मुख्य परिणामों के, परिणामों में से एक निम्नलिखित का एक सेट विकसित करना था। सतत विकास लक्ष्य, सहस्त्र, सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य, फिर है राष्ट्रीय विकास रणनीति और उसके बाद है राष्ट्रीय भूमि बहाली रणनीति। ये तो बिल्कुल इजी है, बिल्कुल इजी है।
One of the main outcomes of the Rio plus 20 confer-, uh, conference was to develop a set of sustainable development goals, Millennium Development Goals and National Development Strategy और National Land Destro-, uh, Destruction Strategy. क्या होगा इसका राइट answer? यस, बिल्कुल इसका राइट answer होगा ए पार्ट, एसडीजी। एसडीजी का फुल फॉर्म लिख लो भाई, सब लोग एसडीजी का फुल फॉर्म लिख दो, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। ठीक है, सब लोग एस, अ, एसडीजी का फुल फॉर्म लिख लो। और मैंने कल एमडीजी का भी बताया था, तो एमडीजी का भी लिख लो साथ साथ में, दोनों के दोनों फुल फॉर्म मुझे चाहिए। यस, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स, ठीक है, यस, तो दोनों के दोनों full form. And how is the जोश, 10 क्वेश्चंस कर लिए, तो जोश कैसा है भाई आप सबका? हाउ इज द जोश, हाई और very very high? Very good. 11th number का क्वेश्चंस देखो।
पेरिस समझौते का उद्देश्य इस शताब्दी में तापमान वृद्धि को कितनी डिग्री सेल्सियस से डिग्री सेल्सियस से उपयोग ऊपर ऊपर सीमित करना है और पूर्व औद्योगिक स्तर पर, ठीक है। तो one degree Celsius, zero point five degree Celsius, two degree Celsius and three degree Celsius. क्या होगा इसका राइट answer? इसका राइट हो, answer होगा टू डिग्री सेल्सियस, यानी two degree Celsius. B is correct answer. जिन्होंने बी दिया हुआ है वो अपने आप को करेंगे प्लस टू। ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन देखो।
Yes, correct answer is B part. किसी श्रेणी में कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को संयुक्त राष्ट्र के चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दिसंबर में पूछा गया है 2019 में। नीति निवृत्त, उद्यमशीलता, दृष्टि, विज्ञान और नवचार और प्रेरणा और कार्रवाई। ठीक है, तो बी इज करेक्ट answer, उद्यमशीलता और दृष्टि। ठीक है, तो जिन्होंने बी answer दिया हुआ है वो करेंगे अपने आप को प्लस टू। ओके, थर्टी नंबर का question देखो। यस, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण मंत्रालय की एक एजेंसी है। कौन सी एजेंसी है भाई? जल शक्ति, गृह मामलों, पृथ्वी विज्ञान, आवास और शहरी शहरी मामले। तो B is correct answer, home affairs, यानी जिन्होंने गृह मामले answer दिया हुआ है ना वो अपने आप को करेंगे plus two. B is correct answer. Forty number का question देखो।
क्योटो प्रोटोकॉल के तहत 37 औद्योगिकृत और यूरोपीय समुदाय के देशों द्वारा ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी के लिए पहली प्रतिबद्धता अवधि थी। कितनी थी भाई? 1997 से 2005, 2000 से 2012 और 2008 से 2012 और 2005 से 2015। कितनी थी भाई? इसका राइट answer क्या होगा? सी इज करेक्ट answer, 2008 से 2012। ठीक है, तो जिन्होंने सी answer दिया हुआ है वो अपने आप को करेंगे प्लस टू। 15 नंबर का question देखो।
Yes, B is correct answer. Harit Bharat mission के तहत कितने हेक्टर निम्नीकृत निम्नीकृत वन भूमि को वनीकरण के तहत लाया जाना, लाया जाना है? तो कितने तहत? बीस करेक्ट आंसर जीरो यानी सिक्स मिलियन हेक्टर। तो जिन्होंने बी आंसर दिया हुआ है वो करेंगे अपने आप को प्लस टू, ठीक है। यस, सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन देखो। हाँ, यहाँ पे हिंदी नीचे आ गया, इंग्लिश ऊपर आ गया, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं। हर बार इंग्लिश वाले नीचे ही क्यों देखे भाई, है ना, इंग्लिश वालों। यस, तो देख लो भाई आराम से। नीचे दिए गए विकल्पों में से मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से सहलाभ की पहचान करें। Yes, correct answer is B part, यानी कार्बन डाइऑक्साइड समतुल्य उत्सर्जन में कमी, ठीक है। तो जिन्होंने बी आंसर दिया हुआ है वो अपने आप को करेंगे प्लस टू, ठीक है, बी वाले प्लस टू कर दो। सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन देखो।
निम्नलिखित में से किस पर्यावरणीय मुद्दे को संबोधित करने के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए गए थे? दो, दोनों क्वेश्चंस आपस में थोड़े बहुत मिले हुए हैं, है ना, 16 एंड 17। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए गए थे। क्षोभमंडलीय ओजोन प्रदूषण, समताप मंडल में ओजोन की कमी, ग्लोबल वार्मिंग एंड अम्लीय वर्षा, एसिड रेन। क्या होगा? Yes, correct answer is B part. समताप मंडल में ओजोन की कमी, depletions of ozone in the stratosphere, ठीक है। तो जिन्होंने बी answer दिया हुआ है वो करेंगे अपने आप को प्लस टू। 18 नंबर का क्वेश्चन देखो।
Yes, correct answer is D part. 80% जो है ना वो सही है, जिन्होंने डी answer दिया हुआ है 80% वो करेंगे अपने आप को प्लस टू। ठीक है, 19 नंबर का question देखो। यस, पेरिस समझौते के प्रावधानों के अनुसार राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान आईएनडीसी के हर समीक्षा की जाती है। कितनी? तो हर साल कितने वर्ष पे की जाती है? पंद्रह साल, दस साल, पाँच साल, तीन साल, कितने वर्ष में की जाती है? तो answer होगा पाँच साल, ठीक है। जिन्होंने फाइव इयर्स दिया हुआ है अपने answer, वो करेंगे सी वाले करेंगे प्लस टू, ठीक है। यस, ट्वेंटी नंबर का question देखो। यस, इसका राइट answer होगा सी, यानी ह्यूमन राइट्स, मानव अधिकार। निम्नलिखित में से कौन सा मुद्दा सहस्त्रब्दी विकास लक्ष्यों में से लक्ष्यों के तहत संबोधित नहीं किया जाता है? तो सी इज राइट answer, मानव अधिकार जो है वो मुद्दा नहीं किया जाता है, ठीक है। तो जिन्होंने डी answer, सी answer दिया हुआ है वो अपने आप को करेंगे plus two. And what's your score? Score card बताओ भाई फटाफट से, फोर्टी में से कितने नंबर आए फटाफट से बताओ।
Very good. How is the class? Class कैसे लगा वो भी कहाँ पे बताओगे मुझे? यस, वो भी मुझे बताओगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। स्कोर एंड क्लास बेस्ट दोनों ही बताओगे कमेंट बॉक्स में। आठ बजे क्लास होती है हमारी जीके की, नौ बजे होती है मैम MCQ/PYQ की, दस बजे होती है उषा मैम की, ग्यारह बजे होती है आपके चंद्रशेखर सर की, एंड रात को नौ बजे होती है आपके जीतू भैया की, ठीक है। तो आज का जो भी टॉपिक्स था वो हमने कवर कर लिया। और कल, कल कौन सा टॉपिक होगा भाई मुझे बताओ, कल कौन सा टॉपिक होगा? यस, कल वो होगा ए टू जेड यूनिट नाइन का रिवीजन होगा, ठीक है। तो कल कौन सी डेट है? ट्वेंटी एट वाले, ठीक है। तो ए टू जेड रिवीजन हम लोग ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस हम लोग सॉल्यूशंस करेंगे। ओके, देन आज के लिए इतना ही। प्लेलिस्ट बन चुकी है तो प्लेलिस्ट देख लिया करो, और आपको पता ही है कि सब्सक्राइब कर लेना है तो आपको मिल जाएंगी क्लासेस डेली। और पेड कोर्स कैसे लेना है तो आपको यहाँ पे नंबर दिया हुआ है। एंड आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this video. Have a nice day, take care, bye all students.